हेलो जी, राम राम जी, कैसे हैं आप, आसा करता हैं आप सब भी ठीक होंगे और आज है नवरात्रों की अस्टमी और अस्टमी में हमारे आँ खुलते हैं वरत और सब बच्चे बहुत खुश हैं क्योंकि इनके तो रधैनी लेकिन हमारे खुलेंगे तो यह बहुत खुश हैं और यह चिंगकी चिंगकी ने पूजा कर ली है अभी चोटा सा हावन करेंगे सब लोग और यह है आरस आरस का थोटा सा मूड ओफ है बोल राप पूजा करता नहीं देखो आप सब और देख तरह होंगे और गुट्ट्ट्व पुर्साद खाने के लिए उतावली हमां मम्मी और यह चिंककी लेक्ट हैं राइट हैंचे करो बार तो दिखाऊ चिंकी अपने ऐसस्टाइल बनाँ आपने अपी वह खुद आप देख रहे होंगे, बेडी-बेडी की तरह बना दिया है, असे रोस्तों के स्टाइज बना दिया है, और अब करते हैं, छोटी सी थोड़ी सी पूजा, ये क्या है आरूस, परशाद, माता जी का परशाद, ये देखिये, पांच परकार के भोजन बोले जाते है ये हमने तियार कर लिए है, ये बोग लगाएने, एकदम सुधते सी जी, ये आलू है, ये खीर है, और ये हल्वा है, और ये चावल है, और ये पूरी है, अच्छाद, इनको कचोरिया भी गयते है लांग चड़ा दो निप्टाए, तो अब आराम से यहां पर हम लोग कर रहे हैं पूजा, तो अश्टमी में ही हमारे यहां पर व्रत खोले जाते हैं, अश्टमी पूजन होता है, तो सब लोग उने दोप उठा लिये हैं, और अभी भोग लगाएंगे, और पहले भोग मैंने लगाया है, और जो जो हमने परसाद के लिए बना था, थोड़ी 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 था, मतलब सब चीजों में से थोड़ा थोड़ा सा करके सब ने वोग लगाया है, और नारियल भी मतलब जो नारियल हम लेकर आये थे, उसको भी मतलब उसका जो उपर गची लग था, वो भी उतार कर परसाद में रख लिया था, इनोंने निकाल कर पूरा, तो उसका भी यहां पर भोग लगाया है, सब चीजे हमने यहां पर रख ली थी, तो अब यह भी परसाद चड़ा रहे हैं, बोग लगा रहे हैं, तो पूजा हमारी अच्छे से हो चुकी है, सब लोगों की किताब, जो कहानी पढ़ते थे डेली, वो पहले ही पढ़ ली थी, और यहां पर देखे, थोड़ा सा दुआँ दुआँ सा हो गया है, तो अभी छोटा सा किया था हावन, यह देखे, अभी यहां पर भी सब लोग पर साथ चड़ा रहे हैं, और हम लोग तो इस तरीके से ही, मतलब अश्टमिक की पूजा करते हैं, अब लोग किस तरी से करते हैं, यह तो हमें नहीं पता, लेकिन हमारे यहां पर तो हर बार इस तरीके से ही होती है पूजा, तो हमने पूजा को संपून कर लिया है, और अच्छे से सबने पर साथ भी चड़ा दिया है, सब चीजे, तो मातरानी की करपा बनी रहे, तो देखे, हम लोग सिर्फ गाएं जिमा कर ही अपना वरत खोलेंगे, और लड़किया ऐसे माहूल में लाना ठीक नहीं है, तो चलिए गाएं जिमा लेते हैं, तो हमने अपनी तीनों लड़कियों को जिमा दिया था, आरुसी, गुट्टू और चिंकी, और फिर और जो अमारी गाएं थी, हमने उन सब को जिमा दिया था, यहां पर, और लड़कियों को ठीक ठाक रहेगा, अगली बार फिर नवरात रहे आएंगे, तो जब जिमा देंगे लड़कियों को तो कभी भी जिमा दो, अच्छा माहूल हो जाए, भगवान सब को मतलब ठीक ठाक रखे, कि सब चीजे पहले जैसी हो जाएं, तो सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा, तो यह सब तो होता ही रहता है, और मैंने छोटी से बच्चा के मुवें भी थोड़ा सा परसाथ लगाया था, और अभी मैं आपको दिखाती हूँ, कि मैंने आज सबजी में क्या बनाया था, पहले मैंने इसी होजे से पहले पूजा का सब कुछ आपको दिखाया है, लेकिन जो जो बनाया है, जादा तो नहीं शेयर कर पाऊंगे, बस जो सबजी बनाई हैं, वो ही मैं सेयर कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने आलू मटर, और जो चाट वाले छोड़ ले होते हैं, मटर चाट वाली होते हैं, मटर वो वाली, चने और मटर और आलू कि यहाँ पर सबजी बनाई हैं, और थोड़ी सी बनाई थी, खीर, हल्वा, पूरी, चावल, यह सब कुछ ही बनाया था, तो सबसे पहले मैं सबजी छोग रही हूँ, यह सब चीजे मैंने उबाल कर रख ली थी तो सुखे मसाले मैंने डाल दिये हैं, जो हम डेली योज करते हैं, अपने वही ज़्यादा नहीं डाले हैं, तो अभी मैं डालूँगी इसमें जो चने और छोले उबले हुए रखे हुए हैं, सबसे पहले मैं उन्हें ही डालूँगी और आज मैं सुखे मतलब जल्दी ही उठ गई थी और सबसे पहले मैं आई हूँ उठकर, नाते तो डेली हैं लेकिन और थोड़ा सा जल्दी उठ गई थे तो फिर मैंने, मतलब उठने के बाद में ही, देखे ये वाले चोले और चने हैं, ये अच्छे से उबल चुके हैं, और आलो भी मैंने फोड़ कर बरिक कर लिये हैं, तो फिर मुझे जल्दी से याज खाना बनाना था, और कहीं सारी चीजे बनेगी तो टाइम लग जाता है, और यहाँ पर फिर दूप बे आ जाती है, तो इसलिए आज जल्दी ही स्टार्ट कर दिया था, खाना बनाना, और देखिए सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है, तो यहाँ पर इसमें हल्दी भी कम रह गई थी, मसाले दानी में, तो अभी मैंने डाल रही, इसमें हल्दी, थोड़ी सी यह मैंने अभी मंगाई थी, क्योंकि यह एक गैस सिलिंडर लेने के लिए गए थे, बस इस टोपर हमारे यहाँ पर गाउं में ही मिल जाते हैं, तो अभी मैं बना रही हूँ, यहाँ पर खीर, सबजी हमारी बन चुकी है, और मैंने बीच में इसरबत भी पका लिया था चूले पर ही, और सारा काना मैंने चूले पर ही बनाया है, और यहाँ पर मैं गोंद कर रख रही हूँ आटा, और यह वाली कचोरियां देसी घी में बना रही हूँ, मैं पूजा के लिए, बाकी और जो कचोरिया बनाएंगे, अपने खाने के लिए वो सरसो के तेल में बनाएंगे, तो यह चार पूरी और देसी घी का हलवा, वो हम बनाएंगे, सबसे पहले अलग ही, तो चावल भी बन चुके हैं, खीर भी बन चुकी है, और सबजी मैंने बना दी है, आभी मैं परसाद के लिए बना रही है, यहां पर पूरियां, और सारा समान बनाने के बाद में थोड़ा थोड़ा करके, मैं मदल चार पांच काटोरियों में आराम से प्लेट में लगाऊंगे, और तब पूजा के वहाँ पर रख के आऊंगे, और इसी के बाद में हमने पूजा की थी, सबने बैठ कर जब हमारा खाना जो है अच्छे से बन गया था, और देखे साम का टाइम और देखे साम का टाइम, मैं साम के टाइम गई थी चत पर, और देखे पक्सी, उस दिन से मतलब ट्रैफिक कम है, तो पक्सी भी इस तरीके से जूम रहे हैं, ये हमारे गाओं का है, तो मैंने अपने माईके में भी दिखाए था, वहाँ पर तो टावर की वज़े से इतने पक्सी आते थे और पेड़ पोते, और यहाँ पर भी देखे किस तरीके से घूम रहे हैं पक्सी, क्योंकि आज कल वहाँनों की जो है, सोर कम होता है, तो इसलिए पक्सी भी आच्छे खासे जो है आसमान में गूम रहे हैं, ये देखे, ये बहुत सारे कभूतर थे, जो आसमान में गूम रहे थे, शाम के टाइं हम लोग जट पर ही गए थे, तो मैंने थोड़ा सा रिकोर्ड कर लिया था, और उस टाइम देखने में काफी अच्छा लग रहा था, क्योंकि एक तो सूरच चिप रहा था, और ये गूम रहे थे, उस टाइम का जो है नजारा ही काफी अच्छा था, और पूरा जुन्ड जो है, पक्षियों का एक साइड में ही, मतलब घूम रहा है, और बहुत अच्छा लग रहा था, और ये ऐसे घूम घूम करी साम के टाइम, मतलब अपने जहां पर ही बैठते हैं, पेड़ों पर बैठ जाते हैं, जहां पर गोसले बना रखे हैं, इन्होंने, जहां पर भी इन सब ने अपनी बैठने की जंगें बना रखे हैं, तो वाह पर ये आराम से, शाम की टाइम, दिन चिपने से पहले ही, अपनी जंगें तूण लेते हैं, और देखें शाम का नजारा, और हमारी आसपास का कुछ इस तरह से दिखता है और ब्राबर साइड में ही एक घेर छोड़ कर मतलब उसके पीछे की साइड है बहुत सारे खेत तो बस यही था आज का छोटा सा वीडियो मिलती हैं अपनी अगली वीडियो में जब तक के लिए बाइ बाइ